जय माता दी मित्रों, मेरा नाम Pandit Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube channel, Facebook channel Astroaaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं साप्ताहिक राशिफल की, यानी कि 16 मार्च से लेकर और 27 मार्च तक 12 राशियों की क्या राशि में फल रहेगा, क्या उनकी धन की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति, पारिवारिक स्थिति, क्या मुख्य इवेंट होने वाले हैं। और ये जो 12 दिन हैं, इन 12 दिन अंगारक दोष और लज्जित दोष कहीं आपको कठिनाई तो नहीं दे सकता, याद रखिएगा, सावधानी रखिएगा। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं मेष राशि के बारे में। तो मेष राशि के लिए देखा जाए तो डेट नोट कर लीजिएगा, 16 से लेकर 21 जो तारीख है वो बड़ी भारी रहने वाली है। देखा जाए तो पार्टनर के साथ में यात्रा के योग नज़र आ रहे हैं, पार्टनर के साथ में शॉपिंग के योग नज़र आ रहे हैं, लेकिन जमकर पार्टनर से वाद विवाद होगा, खूब तू तू मैं मैं होने वाली है, पुरानी बातों को लेकर तू तू मैं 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 होने वाली है, इसलिए मुंह बंद रखिएगा। साथ ही साथ पार्टनर को कोई ना कोई गिफ्ट मिल सकता है। और काम के लिए देखा जाए तो अभी काम डिले रहेंगे, काम के लिए ये जो सप्ताह है वो बहुत अच्छा नहीं रहेगा। वहीं पर वृषभ राशि के लिए बात करें तो 16 तारीख से लेकर और 27 तारीख तक देखा जाए तो आपके यात्रा के योग नज़र आ रहे हैं, कहीं पर यात्रा करने वाले हैं, पिता और बॉस से एकदम से अचानक आपको सहयोग प्राप्त होगा। सरकारी काम आपके बन सकते हैं, सरकार में कोई फाइल अटकी हुई है वो काम आपके बन सकते हैं और अच्छा खासा धन लाभ वृषभ राशि को होने वाला। डेट नोट करें 17, 18, 19, 20, 21, यानी ये जो चार दिन है, इन दिन आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है, पानी से संबंधित आपको विकार हो सकते हैं, गैस की एसिडिटी की प्रॉब्लम रहने वाली है इन चार दिन, तो चार दिन आप सावधान रहें। इसी तरह से देखा जाए तो मिथुन राशि के लिए सप्ताह कैसा रहेगा, 16 से लेकर और 27 मार्च तक देखा जाए तो विदेश या दूर से आप पर कोई शुभ समाचार आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है और आपको 16 तारीख से 27 तारीख को मिल जाएगा। पहला चीज़ ये होगा। घर के अंदर छोटे मोटे रेनोवेशन रिपेयर के काम होने वाले हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो ज़बरदस्त विपरीत राजयोग इन 12 दिनों में बनेगा, इसलिए आपको कोई ना कोई धन लाभ जरूर 100% होगा, कोई ना कोई रुका हुआ काम आपका 12 दिनों में बनने वाला। फिर भी डेट नोट करें, 18, 19 और 20 तारीख को अगर आप यात्रा कर रहे हैं, लंबी दूरी की यात्रा कर रहे हैं तो सावधानी रखें, क्योंकि छोटे मोटे चोट के, छोटे मोटी दुर्घटनाओं के आपके योग बन रहे हैं, वाहन को नुकसान के योग बन रहे हैं, थोड़ा सावधानी रखनी है, याद रखिएगा। इसी प्रकार से कर्क राशि की अगर हम बात करें तो 16 तारीख से लेकर और 27 मार्च तक देखा जाए तो अच्छा खासा धन लाभ इस सप्ताह में होने वाला है। साथ ही साथ आ, किसी स्त्री से या माता से आपको कोई गिफ्ट, कोई उपहार, कोई राय आपको प्राप्त होगी या बहुत ज़्यादा स्नेह आपका बढ़ जाएगा। और कहीं ना कहीं पानी की यात्रा के, नदी, समुद्र, पहाड़ों की यात्रा के आपके योग भी बन रहे हैं। डेट नोट करें, 23, 24 और 25, ये तीन दिन आपके पार्टनर से भयंकर वाद विवाद हो सकते हैं, बहुत भयंकर वाद विवाद इसमें हो सकते हैं, याद रखिएगा। और मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर है। यदि आपको अपनी कुंडली दिखानी है और आजकल टाइम अच्छा है तो इसमें ज़रूर दिखाइए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, time of birth, place of birth डाल के किसी भी समस्या से आप परेशान हैं तो उसका समाधान जरूर लीजिए। सिंह राशि की अगर हम बात करें तो 16 तारीख से लेकर और 27 मार्च तक अगर देखा जाए तो बॉस से आपको नया ऑफर प्राप्त हो सकता है, नए काम के आपको ऑफर प्राप्त हो सकते हैं। साथ ही साथ माता-पिता से कोई गिफ्ट या धन मिल सकता है, ये बहुत बड़ी बात है। डेट नोट करें, सत-, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस में आपको हल्की चोट लगने के या छोटा-मोटा एक्सीडेंट होने के योग नज़र आ रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि में देखा जाए तो 16 तारीख से लेकर और 27 मार्च तक देखा जाए तो आपके खर्चे में वृद्धि बता रहा है ये सप्ताह। कार्यों में रुकावटें रहेंगी, मानसिक तनाव रहेगा, धन हानि के आपके योग बन रहे हैं, कोई चीज़ आपकी नुकसान हो रही है, कोई चीज़ आपकी गुम हो रही है, उस पर थोड़ा ध्यान रखें। साथ ही साथ इसमें भी डेट नोट कर ले, वैसे तो सप्ताह खराब है, 17, 18, 19, 20 यानी ये 4 दिन आपका किसी से लड़ाई हो सकती है, भयंकर वाद विवाद हो सकता है। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए देखा जाए तो 16 मार्च से 27 मार्च तक आपके धन और काम की स्थिति सामान्य रहेगी। कितनी ही मेहनत कर लो लेकिन बढ़ने वाली नहीं है, याद रखिए। इससे अच्छा आप अपने परिवार को टाइम दीजिए और परिवार के साथ में समारोह में जाने का अवसर प्राप्त होगा, लेकिन आपको उसके लिए प्रयास करना पड़ेगा, याद रखिएगा, प्रयास सही बनेगा। साथ ही साथ डेट नोट कर लीजिए, 17, 18 और 19 तारीख को लंबी दूरी की यात्रा करते हुए सावधानी बरतें, क्योंकि वाहन आपको धोखा दे सकता है, आपका चालान के योग भी बन रहे हैं। इसी प्रकार से वृश्चिक राशि के बारे में बात करें तो 16 मार्च से लेकर और 27 मार्च तक देखा जाए तो परिवार के साथ में घूमने जाने के आपके योग नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ किसी घरेलू वस्तु का का क्रय होगा, यानी कि घर से संबंधित कोई वस्तु आप ताबड़तोड़ ऑर्डर ऑनलाइन या शॉपिंग मॉल जाके खरीदने वाले हैं।
डेट नोट करें 18, 19, 20, 21, 22, यानी 18, 19, 20, 21, 22, ये जो पाँच दिन है ना मित्रों, इस पे आपको हेल्थ के इशू आने वाले हैं। यानी आपका गला से संबंधित, आपको ईएनटी से संबंधित, पेट से संबंधित, फोड़े फुंसी से संबंधित आपके इशू आने वाले हैं और पार्टनर से भी साथ में विवाद किसी मुद्दे को लेकर रह सकता है। अब बात कर रहे हैं धनु राशि की। तो धनु राशि में देखा जाए तो 16 मार्च से लेकर और 27 मार्च तक तीर्थ यात्रा या मंदिर में दर्शन या घर में कोई पूजा पाठ अनुष्ठान के योग नजर आ रहे हैं। पैतृक गांव जाने के या पिता के गांव, पिता जहां रहते हैं उनसे मिलने के, या माता है तो माता जहां रहती है उनसे मिलने के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ इस सप्ताह एलआईसी शेयर में कुछ धन भी आप निवेश करने वाले हैं। डेट नोट करें 18, 19 और 20 जो तारीख है, इसमें ज़बरदस्त हेल्थ के हेल्थ के इशू रहेंगे, संतान से वाद विवाद रहेंगे, कोई वस्तु आपसे टूट सकती है या घर में टूट सकती है या गुम हो सकती है, ऐसा योग नज़र आ रहा है। इसी प्रकार से मकर राशि की बात करें तो 16 मार्च से लेकर और 27 मार्च तक घरेलू वस्तु खरीदने के ज़बरदस्त योग बन रहे हैं। फर्नीचर खरीद सकते हैं, टीवी, मोबाइल, लैपटॉप, कुछ ना कुछ आप खरीद सकते हैं। साथ ही साथ मित्रों के साथ में खूब आनंददायक ये सप्ताह रहने वाला है। मित्रों के साथ में पार्टी फंक्शन मनाने वाले हैं, कोई पुरानी याद ताज़ा करने वाले हैं। लेकिन कहते हैं ना कि खूब ज़्यादा पार्टी करने से, खूब ज़्यादा नशा करने से या इस तरह की चीज़ें करने से आपको बदनामी का सामना भी करना पड़ेगा। याद रखिएगा कि पार्टी ज़रूर मनाएं लेकिन नशा ना करें, नहीं तो आपकी बदनामी होना तय है, क्योंकि लज्जित दोष आपका बन रहा है। साथ ही साथ धन की स्थिति में कोई परिवर्तन इस सप्ताह में नज़र नहीं आ रहा, जैसी चल रही है वैसी रहेगी। डेट नोट करें 23, 24, 25 और 26, ये जो चार दिन है ये खर्चे वाले रहेंगे, यानी कि वाहन पर आपका खर्चा होगा या अचानक किसी वस्तु पे आपका खर्चा होगा। kumb राशि की अगर हम बात करें तो 16 मार्च से 27 मार्च तक देखा जाए किसी से वाद विवाद बहस होने के योग नजर आ रहे हैं, धन खर्च ही खर्च होगा। साथ ही साथ आ, देखा जाए बहन और मामा से आपके संबंध सुधर जाएंगे या बहन या मामा के पक्ष से कोई आपके साथ में रहने या आपके परिवार के साथ समय बिताने का समय आपको मिलेगा या योग ऐसा बन रहा है। साथ ही साथ देखा जाए पार्टनर के परिवार से कोई ना कोई शुभ सूचना भी इस हफ्ते इन दिनों में आपको प्राप्त होगी। पार्टनर को कोई ना कोई धन लाभ भी होगा, साथ ही साथ पार्टनर को कोई गिफ्ट भी मिलेगा। साथ ही साथ काम के सिलसिले में आपको दूर प्रदेश की यात्रा भी सहनी पड़ेगी, यानी ये जो सप्ताह मिला जुला सा रहने वाला है।
25, 26 और 27 तारीख में आप में गुस्सा, आपकी नाक में गुस्सा बहुत ज़बरदस्त रहेगा, ज़बरदस्त बीपी रहेगा, तनाव रहेगा और कर्मचारियों से बहस रहेगी। अब बात करते हैं मीन यानी अंतिम राशि की। तो देखा जाए 16 से लेकर और 27 मार्च तक अगर देखा जाए, बॉस या पिता से आपके किए गए कार्यों की आपको तारीफ सुनने को मिलेगी। साथ ही साथ समाज में आपको कोई उपहार या समाज में आपको कोई सम्मान प्राप्त हो सकता है, कोई संस्था आपको कोई सम्मान दे सकती है। साथ ही साथ अच्छा धन लाभ मिलने वाला है और पिता के लिए या माता के लिए आप कोई ना कोई उपहार भी खरीदने वाले हैं या उनके लिए कोई ना कोई शॉपिंग इस सप्ताह करने वाले हैं। 17, 18, 19 तारीख ये जो तीन दिन है इसमें आपको हेल्थ के इशू रहेंगे, ईएनटी की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम रहने वाली है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में हमने साप्ताहिक राशिफल के बारे में बात करी, लज्जी दोष और अंगारक दोष क्या अच्छा कर रहे हैं क्या बुरा कर रहे हैं इसके बारे में चर्चा करी। अगर ये कार्यक्रम आपको पसंद आता है तो मेरे इस पोस्ट को शेयर जरूर करें, फैलाएं इस पोस्ट को। जय माता दी।